So guys, आज हम लोग आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं जो खास तौर पर WhatsApp के लिए ही बनाया गया है। ये एक speech to text converter है, सिर्फ और सिर्फ WhatsApp के लिए। WhatsApp के लिए इसमें बहुत ज़्यादा स्पेशल फीचर्स हैं। और गाइज किसी भी लैंग्वेज में आप यहाँ पर वॉइस को जो है टेक्स्ट में कन्वर्ट करके लिख सकते हो और WhatsApp के लिए इसका यूज़ कर सकते हो। 100% एक्यूरेट है, एक भी गलती नहीं होती, ये भी हमने आपको आगे बताया। और गाइज WhatsApp के लिए इसमें एक मतलब एक नहीं, इसमें अनेक ऐसे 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 फीचर्स है ना, और उनमें ऐसी ऐसी यूनिक चीज़ें हैं ना जिसको देखकर आप भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाओगे। और कसम से बोल रहा हूँ कि भाई आप भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लोगे। भाई मेरी कसम मत तोड़ना, इंस्टॉल कर लेना। ऐप का नाम है guys speech to text converter for WhatsApp. App की लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वहां से आप उसको ज्वाइन कर सकते हो और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो में लाइक की कमी नहीं रहनी चाहिए गाइज, बिना लाइक किए मत जाना भाई, ताकत दिखा दो। जैसे हम आपके लिए एनर्जी दिखा रहे हैं तो भाई लाइक करो ताकि हमको भी खुशी मिले। कैसे बोल रहा हूँ ना मैं न्यूज़ रिपोर्टरों की तरह। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं, एंड तक देखना, बहुत ज़्यादा मज़ेदार ऐप है गाइज। सो गाइज यहाँ पर हम सबसे पहले इस एप्लीकेशन के बारे में जानते हैं। तो गाइज ये एक speech to text converter है, है ना, लेकिन ये स्पेशली फॉर WhatsApp है। और गाइज इसकी जो रेटिंग है वो 4.9 की है। तो अब आप सोच सकते हो कितना बेहतरीन ऐप होगा और क्यों बेहतरीन है ये मैं अभी आपको बताता हूँ। तो गाइज वैसे तो आपने बहुत सारे speech to text converter देखे होंगे, बट वो जो एक्यूरेट नहीं होते, है ना। और सिंपल सा जो एक तो बहुत सारे इनएक्सेसिबल अलग से होते हैं, है ना। तो इसमें आपको एक्सेसिबिलिटी का एक भी इशू देखने को नहीं मिलेगा, है ना। और भी बहुत सारी समस्याएं टेक्स्ट टू स्पीच कन्वर्टर में होती हैं। लेकिन ये जो टेक्स्ट टू स्पीच कन्वर्टर है ये ओनली फॉर WhatsApp है। आप देखोगे प्ले स्टोर में जब इंस्टॉल करने जाओगे तो आपको लिखा होगा वहाँ पर speech to text converter for WhatsApp. अब इसको ऐसा क्यों कहा गया है? क्योंकि गाइज एक तो ये स्पीच टू टेक्स्ट कन्वर्ट करता है और ये जो गूगल का जो वॉइस सर्च है वही यूज़ करता है। ध्यान रखिएगा, जीबोर्ड का वॉइस इनपुट नहीं, जीबोर्ड का जो स्पीच रिकग्निशन है, है ना, जिससे कि आपके जो आप ओके गूगल करते हो ना, जो वॉइस सर्च बटन आता है वो वाला जो सर्च होता है ना, वो 100% एक्यूरेट होता है गाइज, है ना। तो वो यूज़ करता है स्पीच रिकग्निशन। तो अब यहाँ पर एक तो इसमें speech to text converter है, इसका नोटपैड है, है ना। और यहाँ पर आप जो स्पीच को टेक्स्ट में कन्वर्ट करोगे उसके लिए आपको डेडिकेटेड सेंड बटन दिया हुआ है। जी हाँ, यानी कि आप सिर्फ वो WhatsApp के लिए लिख सकते हो, उसको WhatsApp स्टेटस पर लगा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, WhatsApp के साथ किसी पर भी शेयर कर सकते हो, बड़ा टेक्स्ट लिख सकते हो। लेकिन जीबोर्ड का वॉइस इनपुट जो है बहुत सारे लोगों को समस्या करता है, लेकिन इसमें ऐसी समस्या नहीं होने वाली, एक्यूरेट है। अब यहाँ पर इसमें WhatsApp web का भी डेडिकेटेड ऑप्शन दिया गया है। जी हाँ, यानी कि आप WhatsApp web को क्रोम पर चलाने की ज़रूरत नहीं है, है ना, डेस्कटॉप पर भी चलाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको अपने Android पर यूज़ कर सकते हो, है ना। इसमें WhatsApp web का WhatsApp web का डेडिकेटेड एक ब्राउजर दिया गया, जैसे आप वेब बटन पर क्लिक करोगे आप वेब उसकी वेबसाइट पर नहीं पहुंचोगे, क्रोम पर नहीं, उसी ऐप में वो लिंक ओपन हो जाएगा और वहां से अपना WhatsApp साइन इन करके उसको यूज़ कर सकते हो guys. Very interesting and very useful है ये, है ना। अब यहाँ पर अगला आता है इसमें डायरेक्ट चैट, यानी कि ये तो आपको पता ही होगा, किसी को भी बिना नंबर सेव किए आप मैसेज लिख सकते हो, वहीं से उसको जो है नंबर लिख के सेंड कर सकते हो। और अगर आप ये सेंड नहीं करना चाहते हो तो उसका लिंक किसी को भी शेयर कर सकते हो। जी हाँ, डेडिकेटेड लिंक शेयर करने का भी बटन है। मतलब यहाँ पर जो एक एक चीज़ है ना पुरानी है, लेकिन एक एक चीज़ को इसमें नया करके दिया हुआ है। और ये WhatsApp वेब वाला तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ही लगा मेरे को, एक एक चीज़ को नया करके दिया। अब अगला इसमें स्टेटस को देखने का, जी हाँ, मान लीजिए आप WhatsApp पर स्टेटस देख लेते हो, आप उसको वहाँ से ना देख सकते हो, उसमें डेडिकेटेड स्टेटस को देखने का बटन दिया गया है, वो भी interesting tabs, interesting customization, interesting category के साथ। आपको वीडियोस देखनी है, इमेजेस देखनी है, ऑल देखना है, देख तो सकते ही हो, और उसको आप डाउनलोड भी कर सकते हो अपने इंटरनेट स्टोरेज में। और तो और बिना डाउनलोड किए भी यहाँ पर आप उसको डायरेक्ट WhatsApp पर लगा सकते हो, है ना। तो गाइज यही सारे इसमें और भी बहुत सारे फीचर हैं, मैं आपको बताऊंगा आगे। तो इसीलिए मैं आपको ये फीचर इसलिए बता रहा हूँ ताकि मैं आपको ये बता पाऊँ कि भाई इसको WhatsApp के लिए ही क्यों कहा गया है। तो चलिए अब हम देखते हैं इस ऐप को कैसे इसका यूज़ करें।
Stop. My website. Speech to text converter.
Speech to text converter इसका नाम है, ओपन करते हैं।
Speech to text converter. Speech to text converter. Open navigation drawer button.
सबसे पहले तो इसमें ओपन नेविगेशन ड्रॉर का बटन है, इसमें कुछ भी नहीं है, जो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ मिलेंगे और वही सारे ऑप्शन आपको अंदर मिलेंगे, तो आपको जाने की आवश्यकता नहीं है,
Speech to text converter. Best voice typing app.
है ना। बेस्ट वॉइस टाइपिंग ऐप ऐसा लिखा है यहाँ पर।
Share one button.
Share button, यहाँ से जो आप इसको शेयर कर सकते हो किसी के भी साथ।
Sidebar button.
Side bar, ये भी ओपन नेविगेशन ड्रॉर का बटन है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सारे सेम ऑप्शन वही मिलते हैं जो आपको ओपन नेविगेशन ड्रॉर में मिलते हैं।
Sidebar. Web button.
जी हाँ, ये रहा वेब बटन। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, अभी तो मेरा नेट बंद है तो this page not found आएगा। देखिए
Speech to text converter. Back button. What's web?
What's web खुल गया
Web page not available.
है ना।
Web.
अभी तो वेब पेज not available, लेकिन आप ना इसको एकदम 100% फास्ट लगेगा, आपको लगेगा नहीं कि भाई आप क्रोम पर इसको चला रहे हो। सिंपल सा जो है ना ये WhatsApp वेब की वेबसाइट ओपन कर देगा और आप उसको लॉग इन कर सकते हो गाइस, है ना, जैसे बाकी आप नॉर्मल चलाते हो। मेरे को बहुत ही ज़्यादा रियली बता रहा हूँ, मेरे को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ लगी इस ऐप में ये। आगे चलते हैं, WhatsApp है, Start button है, यहाँ पर क्लिक करके जो है ना आप लिख सकते हो।
Speech to what's web. Start button.
और गाइस सबसे बड़ी बात, इमोजीज भी आपको बहुत सारे दिए गए हैं और बहुत सारे चिन्ह हैं, यानी कि बहुत सारे साइंस भी दिए गए हैं, है ना गाइस। बहुत कुछ है इसमें, एक एक चीज़ जैसे मैंने बोला ना, एक एक चीज़ को इसमें यूनिक करके नया करके दिया गया। अभी हम स्टार्ट वाले को जो एंड में देखेंगे कैसे क्या करना है।
Status button.
Status button है ये, है ना।
Notepad button. Status button.
चलिए स्टेटस पर चलते हैं।
Speech to text
अब यहाँ पर ये सिंपल सा है, इसका यूज़ करना बताता हूँ मैं।
Drop down. WhatsApp.
Drop down menu. WhatsApp.
तो यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन मेन्यू है, यहाँ से आप WhatsApp बिजनेस अगर इस्तेमाल कर WhatsApp बिजनेस के लिए देखना चाहते हो यहाँ से WhatsApp बिजनेस पे स्विच कर सकते हो, या ओनली WhatsApp के लिए भी कर सकते हो, यानी कि दोनों के लिए ऐप है ये।
WhatsApp button.
WhatsApp button है, यहाँ से WhatsApp पर जा सकते हो, देखिए
WhatsApp. More options button.
है ना, WhatsApp खोल सकते हो।
Speech. Selected all tab.
अब यहाँ पर कुछ टैब्स है, सबसे पहले ऑल, यहाँ पर जैसे आप टिक रखोगे तो आपको वो सारे स्टेटसेस दिखेंगे जो जो आपने देख लिए होंगे, है ना, चाहे वो इमेज हो वीडियो हो, ठीक है।
Photo tab.
यहाँ पर अगर आप ओनली फोटोज़ देखना चाहते हो तो फोटोज़ पर क्लिक कर सकते हो, अगर ओनली वीडियोज़ देखना चाहते हो तो वीडियोज़ पर क्लिक कर सकते हो।
Video tab. Save tab.
अगर सेव्ड यानी कि जो आपने डाउनलोड किए हुए वो देखना चाहते हो तो यहाँ से आप देख सकते हो।
Test.
अब आगे जो है ना ये हर एक वीडियो या इमेज के आगे टेस्ट बोलेगा, लेकिन ये स्टेटस जैसे इस पर क्लिक करोगे तो प्ले हो जाएगी।
Speech to text. Speech to text. Video. Test.
चुप,
Speech to high player. Exo. Z. Back button.
Pause कर दिया मैंने। इस तरह से यहाँ पर आप इसको चला सकते हो। अब इसी में जो है ना एक ऑप्शन है, कुछ भी आप प्ले करते हो यहाँ पर कुछ ऑप्शन आते हैं, देखिए
High player. Exo play button. 003. 003 slide.
Play pause कर सकते हो, सी कंट्रोल आगे पीछे कर सकते हो। एकदम देखिए गाइस बेहतरीन, एक्सेसिबिलिटी का कोई भी इशू नहीं है।
020. Share button.
Share button, यहाँ से ना आप किसी को भी इस स्टेटस को शेयर कर सकते हो बिना सेव किए, बिना डाउनलोड किए, है ना गाइस। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार चीज़ है ये, स्टोरेज आपकी नहीं भरेगी। देखिए जैसे क्लिक किया मैंने,
Share. Share with.
WhatsApp Share with, किसी ऐप पर भी आप शेयर कर सकते हो यहाँ से।
Sharing. Speech to WhatsApp button.
WhatsApp, यहाँ से आप डेडिकेट इसको WhatsApp पर किसी के साथ भी शेयर कर सकते हो या अपना स्टेटस इसको लगा सकते हो। देखिए
WhatsApp. Frequently contact. Settings button.
My status कर सकते हो और यहाँ से आप अपना स्टेटस लगा सकते हो गाइस, बहुत ज़्यादा मस्त।
My status. Send. Speech. Downloaded button.
Downloaded, यहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हो, बस Download पे क्लिक करें।
WhatsApp. Downloaded button. Screen recorder. Stop. Speech to text.
अच्छा डाउनलोडेड बोल रहा है, मतलब ये ऑलरेडी डाउनलोड। चलिए अगला स्टेटस दिखाते हैं, बैक करेंगे आपको, मतलब आपको बैक नहीं करेंगे, मतलब फ़ोन से बैक करेंगे।
Speech to video button.
उसके आगे आपको ये पता चलेगा ये वीडियो है, फोटो है, और यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, मेरे पास डाउनलोडेड है।
Video button. Downloaded button. WhatsApp button.
WhatsApp पर शेयर कर सकते हो।
Test.
Test, अगला स्टेटस आ गया और यहाँ से उसको डाउनलोड कर सकते हो।
Download button.
देखिए Status downloaded, अब आपके ये फोल्डर डाउनलोड फोल्डर में सेव हो गया होगा।
Status downloaded. Back button.
गाइज एकदम मस्त ऐप है ये।
Speech to text converter. Speech to text converter. Best share.
आगे देखते हैं,
Sidebar. Start button. State notepad button.
आगे है नोटपैड, इसका खुद का नोटपैड है, दिखा देता हूँ कैसा है, बड़ा सिंपल है।
Speech to save. Share button.
यहाँ पर आप इसको शेयर कर सकते हो किसी को भी, List Add button पे क्लिक कर सकते हो और आपने जितने भी नोट ऐड किए होंगे वो यहाँ पर आपको दिखेंगे।
List. Add button. Notepad. Back. Save button.
Save कर सकते हो इसको लिखने के बाद, Title लिखना है और अपना नोट लिखना है, उसके बाद सिंपली Save पर क्लिक कर देना और आप उसको सेव कर सकते हो, किसी के साथ भी Share कर सकते हो, कॉपी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो।
Enter title here. Edit box. New line edit box. Screen. Speech.
मस्त है एकदम, सिंपल है।
Speech. Speech to text.
अगला देखते हैं,
Open. Notepad. Chat Save number.
Last है चैट विदाउट सेव नंबर, है ना। ये तो आप, इससे तो आप सभी वंचित ही होंगे। <laughs> तो इस पर क्लिक करते हैं, दिखाते हैं, एकदम यूनिक है ये भी, Direct chat है ये।
Speech to text convert. Chat with direct chat. Enter message optional edit.
सबसे पहले यहाँ पर मैसेज लिख दीजिए, है ना, यानी कि WhatsApp में लिखने की आवश्यकता ही नहीं है। बाकी जो ऐप्स करते हैं वो बस नंबर WhatsApp में खोलते हैं, मैसेज आपको वहीं जाके लिखना होता है। भैया इतना बड़ा काम कौन करेगा, यहाँ पर मैसेज लिख दो। उसके बाद
In +91.
ये जो है वैसे मैसेज वाला ऑप्शन है, ध्यान रखिएगा। और यहाँ से कंट्री बदल सकते हो, Number लिख दीजिए, WhatsApp पर भेजना है या WhatsApp business पर भेजना है।
Enter number edit box. Ticked WhatsApp radio button. Not ticked WhatsApp business.
इतना करने के बाद बस सेंड कीजिए, WhatsApp में चैट ओपन, मैसेज आ जाएगा, भेज सकते हो।
Send button.
उसके आगे Share link का बटन है, यानी कि ये सब जो आपने लिखा है बनाया है, इसका आप एक लिंक कॉपी कर सकते हो किसी के साथ या शेयर कर सकते हो।
Share link.
तो वो जैसे उस लिंक को खोलेगा वो मैसेज उस चैट में आ जाएगा, वो चैट में सिंपली भेज सकता है, है ना। यानी कि यहाँ पर ओपन तो कर ही सकते हो, उसका लिंक भी क्रिएट कर सकते हो गाइस। Very interesting. Back करते हैं, इतना ही है।
Speech to text.
अब जो स्टार्ट वाला फीचर बचा है हम उसको देख लेते हैं। उसके लिए हमको डाटा ऑन करना पड़ेगा, तो डाटा ऑन करेंगे, उसके बाद आपसे बात करेंगे गाइस।
Screen 8. Stop recording image.
लाइक कर देना नहीं किया है तो। सो गाइज यहाँ पर हमने स्टार्ट बटन पर क्लिक किया, देखते हैं क्या इंटरफेस आया हमारे सामने।
Speech to text back button.
Back button,
Speech to text converter. Voice to text converter. Redeem button. Share one button.
Share कर सकते हो।
Web view. Share. Web view. No. Start speaking by tapping microphone below 3 full stop edit box.
ये एक एडिट बॉक्स है, यहाँ पर इसको ओपन शायद नहीं कर सकते, नहीं कर सकते हैं भैया।
Open features.
मतलब यहाँ पर जो है ना, जो आप लिखोगे वो आपको बताएगा ये। ओ भाई साहब मस्त है, खुद भी लिख सकते हो आप, Delete कर सकते हो।
Keyboard. Delete button. Language button.
Language button, यहाँ पर क्लिक करके आप किसी भी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट ये वो लैंग्वेज लेता है जो आपके की फ़ोन में होती है। तो यहाँ पर आप Hindi या सारी सभी लैंग्वेजेस अवेलेबल है, सर्च भी कर सकते हो। देखिए यहाँ पर
Speech to text. Search button.
है ना, सर्च कर सकते हो या किसी भी लैंग्वेज को क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हो।
Arabic Lebanon.
मैंने शायद Hindi की हुई है। आगे चलते हैं, Share button है ये, Delete one button है।
Speech to text. Share button. Delete one button. Grinning face with smiling eyes button.
अब गाइज यहाँ पर जो है ना आगे बहुत सारे इमोजीज आ रहे हैं, सारे इमोजीज आ रहे हैं देखिए, है ना।
Grinning face. Grinning face button.
यानी कि आप इमोजी लिख सकते हो बीच बीच में अगर आप लिखना चाहो। मान लीजिए आपने लिखा हेलो how are you, उसके आगे आपको इमोजी डालना है face with tears of joy, मतलब हंस रहे हो भैया बताओ कैसे हो। तो बस इसको वो रुकेगा जब आप बोलोगे और यहाँ से आप इमोजी डाल सकते हो, तो उस टेक्स्ट के आगे वो इमोजी आ जाएगा। Very interesting guys. इतना अब आपको होम बटन के ठीक ऊपर या ओवरव्यू के बटन ठीक ऊपर फिंगर रखेंगे तो सारे इमोजी आते रहेंगे।
Copy button.
यहाँ पर सबसे पहला कॉपी बटन है, जो वहाँ पर साइंस मैंने बात की थी, साइंस वगैरह आ रहे हैं वो दिखा देता हूँ।
Not ticked WhatsApp business radio. Equal sign button.
देखिए equal sign, ampersand, question mark वगैरह भी आ रहा होगा।
Ampersand button. Percent button. Dollar sign. Space button. Hash button. Question mark button.
देखिए यानी कि ये सब जो इंपॉर्टेंट साइन जो एक WhatsApp मैसेज को लिखने के लिए चाहिए होते हैं ना, वो सब मिल रहे हैं यहाँ पर।
Hash. Dot percent button.
किसी को भी डालना है आपको तो अपना वो सर्च करो, उसके बाद बोलो, जिसके बाद डालना है रुक जाओ, फिर वो स्टॉप हो जाएगा, फिर आप यहाँ पर उसको साइन को डाल सकते हो Very easily.
Ampersand. Equal sign.
Ticked WhatsApp radio button.
यहाँ पर दो ऑप्शन है, WhatsApp या WhatsApp business. तो जिसके लिए भी आप इस मैसेज को लिखना चाहते हो उसको टिक कर सकते हो।
Not copy button.
Copy button जो आपने लिखा है यहाँ से आप उसको कॉपी कर सकते हो, किसी और को भेज सकते हो।
Voice button.
और ये वॉइस बटन है, यहाँ पर क्लिक करके आप बोलना शुरू कर सकते हो।
Send button.
Send button, यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आप WhatsApp पर इसको किसी पर भी सेंड कर सकते हो Guys.
Speak.
Very interesting, बस इतना ही है। चलिए यहाँ पर एक और आगे लिखा है Speak in Hindi India, जो आपने लैंग्वेज सेलेक्ट की होगी उसमें आपको बोलना है।
Voice button. Speak in Hindi India. Screen.
चलिए Voice button पर क्लिक करते हैं, देखिएगा।
Copy. Voice button. Google on top, screen recorder on bottom.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप स्पीच को टेक्स्ट में बदल सकते हो। और दोस्तों यह एप्लीकेशन ख़ास तौर पर WhatsApp इस्तेमाल करने वाले लोगों के लिए ही बनाई गई है।
Speech.
अब मैं इमोजी डालना चाहता हूँ, मेरी इच्छा हो रही है, चलिए डालते हैं।
Smiley face button. Winking face button.
अब आगे फिर से लिखते हैं।
Voice button.
दोस्तों आपसे विनती है कि कृपया इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।
Speech to ticked WhatsApp.
अब कोई साइन डालते हैं,
Amp dot hash button. Question mark.
Question mark. अब उसको रीड करते हैं।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप स्पीच को टेक्स्ट में बदल सकते हो। और दोस्तों यह एप्लीकेशन खासतौर पर WhatsApp इस्तेमाल करने वाले लोगों के लिए ही बनाई गई है। दोस्तों आपसे विनती है कि कृपया इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद। Edit box. Start speaking by tapping microphone below. Stop.
एक भी गलती गाइज यहाँ पर हुई नहीं हुई ना, 100% एक्यूरेट एप्लीकेशन है ये गाइज, एक भी गलती नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? क्योंकि ये गूगल का स्पीच रिकॉग्निशन जो है ना वो इस्तेमाल करता है गाइज। मैं सच बता रहा हूँ, I am very happy. यहाँ से आप इसको कॉपी कर सकते हो और किसी को भी शेयर कर सकते हो, है ना, सिंपल। इसी तरह से इसका चलिए सेंड पे क्लिक करते हैं।
Speech to send button.
Send पे क्लिक करेंगे, WhatsApp open हो गया।
WhatsApp.
यहाँ से हम किसी को भी भेज सकते हैं।
Jitu Raj.
चलिए भेजते हैं, Send
Screen. WhatsApp send. WhatsApp. Attach. Send.
Send.
6:44 PM. Send.
ये मैसेज मेरा जा चुका है बहुत ही आसानी से।
जब कांग्रेस की सरकार आएगी तो साल में 3 मुफ्त सिलेंडर दिलाएगी।
ऐड आ गई। चुप
आप भी कांग्रेस को।
गाइस, ऐड ने जो है बड़ा परेशान कर रखा है। तो मैं यही आपको बता रहा था कि किसी भी चैट पे जो है WhatsApp पर बहुत ही आसानी से यहाँ पर भेज सकते हो। WhatsApp के लिए स्पेशली आप लिख सकते हो और बाकी आप कहीं पर भी इसका यूज़ कर सकते हो। चलिए मैं लगे आज जो आपको वेब भी दिखाता हूँ, नेट ऑन है अभी,
Speech to text converter. Start button. WhatsApp web button.
Web पर चलेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कि भाई आप क्रोम पर हो।
Speech. WhatsApp web, web view, WhatsApp web.
ये देखिए,
To use WhatsApp on your computer. 1. Open WhatsApp on your
है ना, देखिए पूरा जैसे साइड WhatsApp web की ओपन होती है ना,
keys to start prime. My AdSense stop recording image.
वैसे ही ओपन हो गई। यहाँ पर आप अपना WhatsApp वगैरह साइन इन करके WhatsApp वेब का रेगुलर यूज़ कर सकते हो विदाउट एनी दिक्कत, है ना। गाइस सोचो, कंप्यूटर वाले वर्जन को आप मोबाइल पर इस्तेमाल कर सकते हो, हालांकि वो क्रोम में भी कर सकते हो डेस्कटॉप वर्जन का यूज़ करके, लेकिन वैसी फील नहीं आती, बार बार कौन जाए। बस इसमें एक बार साइन इन करना है, WhatsApp में जाओ, WhatsApp वेब में जाओ और आप यूज़ कर सकते हो। गाइज मैं जो है ना कुल मिलाकर इस एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा खुश हूँ, वेरी हैप्पी I am, मतलब I am very happy, उल्टी इंग्लिश बना रहा हूँ। लेकिन आप कमेंट करके बताइए कि भाई आप इस एप्लीकेशन के बारे में क्या सोचते हो, क्या आपका कोई क्वेश्चन है, वीडियो कैसी लगी, ऐप कैसी लगी, सब कुछ अपनी भावनाएं कमेंट में व्यक्त करो गाइस। लाइक कर देना वीडियो को नहीं किया है तो, सभी के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना, मैंने जैसे कहा बहुत इंपॉर्टेंट। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। WhatsApp और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग अबाउट पेज से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।